हलो मेरे पार बच्चों, क्या फाल चाल, बढ़िया साब, क्या आपको भी फिजिक्स के निुमेरिकल में समस्या होती है, अगर ऐसा है तो ये वीडियो खास आपके लिए ही है और ये समस्या सिर्फ और सिर्फ आपकी ही नहीं है, बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं जिनको physics के numerical में बहुत ही जादा समस्या होती है, numerical के नाम से ही वो डर जाते हैं और यही आपके number को ले डूपते हैं, क्योंकि बच्चों हम बात करें physics में, 12th physics की बात करें, तो 70 में से minimum की ब तक पहुंच जाते हैं, तो अगर 70 में 20 भी आ गया, 25 नंबर का भी numerical आ गया, तो भई यही पूरा का पूरा खेल बिगार भी सकता है, और यही पूरा का पूरा खेल बना भी सकता है, आपके साथ वो समस्या ना होने पाए, इसलिए इस वीडियो को complete देख लेना बच्चों, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम 3 basic rule बताएंगे, जादा नहीं, 3 rule, तीन ऐसे rule बताने वाले हैं, जो आपको board exam में हो, या फिर आप जब भी घर पर study कर रहे हो, या school में हो, कहीं पर भी हो, कोई भी numerical परहसान नहीं कर पाएगा, तो चलिए देख लेते हैं, वो rule कौन कौ से हैं, और आज इस वीडियो को complete जरूर देख लेता हूँ, इस बात की बच्चों, अगर इस वीडियो को आपने complete देख लिया, definitely आपको numerical में problem होगी ही नहीं, ठीक है न, चलिए, सबसे पहले हम बात करें, जो first rule है आपका, आपका जो first rule है, value को collect करना, ध्यान से समझिएगा बस पढ़ लेने से इसका कोई मतलब नहीं है, value को collect करना, अभी आपको example, हम एक दो numerical का example देकर समझाएंगे, और आप चुटकियों में उसको solve करेंगे, ठीक देखे, value को collect करना, जो भी कोई numerical हो, कोई भी numerical है, आपका question दिया है, सवाल दिया है, तो सबसे पहले हमें क्या करन है, शुरुवात कहां से करना है, यही सबसे बड़ी problem है, शुरुवात कहां से करना है, तो सबसे पहले value को collect करना है, like that, जैसे भी एगर लिखा है कहीं, question आ गया, कि दो एंपियर की धारा बह रही है, ठीक, और एक second में, एक second में इतनी धारा बह रही है, ठीक है ना, या चा student उतना जादा भई, उसका दिमाग सार्प नहीं होता है, तो week student numerical six exam, वो हमारा मतलब है, ठीक, यही हमारा धे है, तो जब भी हम पीछे जायंग बच्चों धारा दे दिया, तो इसका मतलब यह क्या है, I से इसको अपन दरसाते हैं, I का मान हो गया, second दे दिया, इसका मतलब स समय है, तो समय को T, यानि time से दरसाते हैं, फिर यह वेग इतने meter per second के वेग से है, यानि V का मान हो गया, ठीक, इस तरह से, ठीक, तो यह हो गया, जैसे दे दिया भई, दो केजी दिया, ठीक, केजी दे दे, या दो mg दे दे, ठीक, या फिर दो ग्राम दे दे, तो भई, चाह से पहले हमारा जो काम है, हमें क्या करना है बच्चों, हमें सबसे पहले value को collect करना है, दूसरा क्या काम करना है बच्चों, दूसरा, और most important, ठीक, दूसरा और बेहद जरूरी चीज, ठीक, क्योंकि सारी समश्या सुरू यहीं से होती है, कि unit में correction करना, और यहीं बच्चे कर नहीं पाते हैं, don't worry, कुछ ऐसे unit है, जो वही repeat होते हैं, वो चीज अभी हम लिखते रहे हैं, तो आपको दूसरा क्या करना unit को, यहीं जो भी मात्रक दिये हैं, उनको सुद्ध लिखना, जैसे जाना तर बच्चों, जो हमें पता है, कि जो मात्रक होते हैं, MKS पद्दत में ठीक, यह चीज, यहीं, MKS पद्दत में लिखना है, जैसे अभी आपको बदा दे बच्चों, अगर कहीं पर एक, वहीं एक अगर मिली मीटर दिया है, तो दस के घात माइनस का तीन मीटर में आपको कनवर्ट करना है, ठीक, याद रखना बच्चों, अगर आपको दे दिया है, अगर एक, यहाँ से एक, माइक्रो मीटर दे दिया है, तो दस के घात माइनस का छे मीटर हो जाएगा, ठीक, अगर इसके अत्रिक दे दिया बच्चों, ठीक, माइक्रो मीटर में ना, नैनो मीटर में आजा है, नैनो मीटर, तो दस के घात माइनस का छे, स्री, नैनो ये चीज ठिक और उसके बाद सेमी में दे दिया है, भी मालते हैं सेंटी मीटर में दे दिया है, अगर एक सेंटी मीटर है tussen सेंटी मीटर है तो दसकी घाट माईनस का दो मीटर, ये बेहद जарूरी चीज़ है, अब यहां से एक चीज़ समझे गा बच्छों, ये यही पर तो पर दे-धार नहीं लागो होगा यहर जगा पर लागो होसकता है जैसे हमने धारा बता दिया जैसे अगर आ गया धारा की बात कर रेंए बच्छों अगर आगया ले दे धारा अगर धारा में आ गया जैसे एक दे दिया एक यहां पे मिली एंपियर है तो भई मिली का मतलब हमने जब मिली बता दिया तो वो दसके घात माइनस 3 एंपियर ही जाएगा अगर एक माइक्रो ایمपियर है ठीक माइक्रो ایمपियर है तो वो दस के घाथ माइनस 6 अंपियर ही बनेगा तो इतना याद रखना ठीक जैसे अब कहीं पर भी इसको चिपका सकता है जैसे हम आविश की बात करें तो एक अगर दे दिया मिली कुलाम तो दस के घाथ माइनस 3 अच्छों, माइक्रो कुलाम, तो 10 के घात माइनस 6 कुलाम, तो ये कनवर्ट करना ही पड़ेगा, हमारी बास समझ रहे हैं न बच्छों, इस तरह से ये चीज आपको कनवर्ट करना ही पड़ेगा, एक चीज और है, एक चीज इसी में है, कि जैसे अगर एक इंगेश्ट्राम ह कहीं कहीं देता है, तो ये 10 के घात माइनस का 10 मीटर, बस इतना याद रखिए, और कुछ भी याद रखने की जरुवत ज़्यादा है नहीं, क्योंकि कोई भी वैलू देता है, लंबाई की बात करें, हमने बताया ना, चाहे वो धारा के रूप में आजाए, चाहे वो कुला है, तो माइकरो का मतलब वो 10 के घात माइनस 6 ही बनेगा बच्चों, नैनो है, तो 10 के घात माइनस का 9 ही बनेगा बच्चों, इतना याद रखना, ये बेहद जरूरी चीज़ है, और ये कहीं पर भी, चाहे हमने बता ना, जैसे मिली एम्पीर देगा, तो भई हो तब भी हो अगर समय आ गया, क्योंकि MKS, जो time होगा, all time, उसको हम बदलने, यहाँ पर बदलना है, हमको किसमें बच्छों, वो बदलना है, second में ही, ठीक है ना, जैसे समय आ गया, तो समय अगर आ गया, सवाल में अगर एक घंटा दे दिया है, अगर भई हमें एक हावर से ने, एक घंटा दे दिया है, तो हम घंटा में ही उसको नहीं रखेंगे, तो यह हम लिख सकते हैं, 60, ठीक, 60 मिनट होते हैं, लेकिन मिनट में भी नहीं रखेंगे बच्छों, अब 60 म एक मिनट में साड़ सेकंड तो भई यहां पर यह सेकंड में बदल गया, तो हम इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, बीना सेकंड में बदले, कभी भी सवाल नहीं लगाएंगे, इतना याद रखना, चाहे वो घंटे में दिया हो, चाहे वो मिनट में दिया हो, आल टाइम, भई में सा पहले सेकेंड बे बनाएंगे ठीक और बात कर लें अब यहां पर दुरब लाइमान की ठीक हम दुरब लाइमान की बात करिले बिचों जैसे दुरब इसे दुरब लीवान न भी बेड़सों को बहुत सादा ये परिशान करता है तो भीत जीसे अगर एक किलो ग्राम नियुक्त इसके बटे में आएगा तो 10 के घात माइनस 3 यह बंजाएगा KG ठिक तो एक गराम बराबर 10 के घात माइनस 3 KG, तो इस तरह से हमने बताया ना सबसे पहले आप अगर गराम में है तो उसको KG में कनवर्ट करेंगे, लंबाई हुगरा है, सेंटी मीटर में है, मीट तो ये चीज क्या करना है जैसे नैनो सेकंड भी दे सकता है ठीक तो ये चीज ध्यान देना हमको उसको सेकंड में कनवर्ट करना समय है अगर इस तरह से कोई चीज है तो सबसे पहले उसको मेटर के रूप में लिखना है किलियर हो गया तो ये हमारा दूसरा इस्टेप है ठीक स्क्रिंस्वाट करना हो तो कर लिसे चलिए अब हम तीसरा पॉइंट देखते हैं तीसरा बेहत जरूरी है और बिल्कुल जरूरी है भई क्योंकि इसके बीना तो गाड़ी चली ही नहीं पाएगी ठिक फार्मूला का चैन करना है अब कोई भी चीज आजए अगर जैसे वे सवाल में अगर जैसे दे दिया किसी चीज़ का ठिक की कोई किसी वस्तू का दच्रब्यमान दे दिया हितना है ठिक और तरण की बात कर दिया ये है अगर बोल दे इस पे बल कितना लगे गा भई तो हमें पता हो गया बच्चों जब दरब्यमान दे दिया तो अपने को मालूम है F बराबर M into A फार्मूला होता है फिक ना F into A फार्मूला मतलब F बराबर M A फार्मूला होता है तो ये चीज भई जब आप value लिख लेंगे ना तो एक idea लगजाएगा कि फार्मूला कौन सा ल अब देखिएगा इसको गाउर से देखिएगा बच्चों कह रहा है कि तीन सेमी लंबे और 0.002 मिली मीटर स्क्वायर कह रहा है कि अनुपरस्त परिछेद वाले चालक का प्रतिरोध तीन ओम है तो चालक के पदार्थ की प्रतिरोधता ज्याद करिए हमने क्या कहा सांप हो है तो L बराबर हो गया ठीक L बराबर दे दिया बच्चों तीन सेंटी मीटर अब देखिएगा हमने भी लिखाया ना एक सेंटी मीटर में दसके घात माइनस का दो मीटर ठीक तो सेंटी मीटर में है काम नहीं बनेगा बच्चों ठीक क्या करना है तीन गुड़े दसके घात माइनिस दो मीटर में कनवाट करेंगे बच्चे यही गलती करते हैं सेंटी मीटर है सेंटी मीटर में रख कर बगल हो गए और सवाल हमारी लग गई बिल्कुल भई गलत हो जाएगा न रासियां पहले बराबर तो करिए उसके बाद आगे कह रहा है कि 0.002 mm2 अनप्रस परिछेद वाले यनि अनप्रस परिछेद का छेतरफल की बात कहा है ए बराबर कितना दिया है बच्चों देखिएगा इसको ए बराबर दिया है 0.002 mm2 सबसे पहले मिली मीटर देखिएगा ये m2 इसको छोड़ दीजिए केवल सबसे पहले इतना देखिए समझेए ये मिली मीटर के रूप में मिली मीटर में है तो भई इसको हम करेंगे क्या सबसे पहले बच्चों हम करेंगे इसको हम 0.002 गुले 10 के घात माइनस का 3 ये हो गया मीटर लेकिन यहाँ पर मीटर स्कॉाइर है इसलिए इसमें भी स्कॉाइर लगाना पड़ेगा नहीं तो अगर जैसे लंबाई जैसे इसमें दिया तो भई केवल हम इतना लिख देते ठीक है ना तो ये mm स्कॉाइर है इसके लिए क्योंकि बच्चों एक मिली मीटर में 10 के घात माइनस का 3 मीटर तो 10 के घात माइनस का 3 मीटर इसके बराबर तो हमने रख दिया ना मिली मीटर के स्थान पे अब इसका स्कॉाइर है तो भई हम इसका भी क्या करेंगे स्कॉाइर कर देंगे तो भई ये चीज बदल गया यह जो value निकल कर आ गया 0.002 into 10 की power minus का 6 अब यह meter square में बदल गया है ना इस तरह से आगे गहरा है कि प्रतिरोध 3 ohm है प्रतिरोध बोले तो resistance यह नहीं R का मान दे दिया और यह कह रहा है कि 3 ohm है ठीक 3 ohm है तो भई इसमें कुछ बदलना नहीं है अब कह रहा है कि पदार्थ की प्रतिरोध हकता यहनि इसको भई रो का मान पूछ रहा है विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोध हकता अगर आपने भई पढ़ा है अगर आपने पढ़ा है तो आपको यह पता होगा कि जब R हो, L हो, Rो हो तो फार्मूला जो होता है हमारा Rो बराबर R A अपान L है ना Rो बराबर क्या हो जाता है R A अपान L बस इसी पर रख करके solve कर देना है और कुछ भी नहीं है ठीक तो इस तारह से हमें पता चल गया कि यह चीज है अब आप डायरेक्टली बहुत ही इसली बुच्चों इस पर क्या है value रख करके R का आमान 3 हो गया एक आमान बही 0.002 into 10 की पावर minus 6 हो गया और नीचे लंबाई भी 3 cm था तो 3 गुड़े 10 के घात minus का 2 meter में 3 से 3 कार दीजिए ठीक अब दिखिएगा इसको अगर सही से लिखना है अगर इसको हम दशमलो यहाँ 1, 2, 3 अंग खिसका कर दशमलो लगाए 1, 2, 3 अंग खिसका कर यानि 2 दशमलो 0 के रूप में लिखना चाहेंगे जब भी बच्चों आगे ले जाएंगे दशमलो घात में प्लस होता है पीछे लाते हैं तो घात में माइनस होता है ठीक, 3 अंग ले जाएंगे जब हम यहनि 3 अंग इधर खिसकाएंगे तो 3 अंग खिसकाएंगे तो घात में हम 3 माइनस करतेंगे ठीक है न, बाकी आपको नहीं करना है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर हम 10 अमलो हटाएंगे तो 2 गुड़े 10 के घात, इसमें 3 भल भी माइनस करेंगे, तो ये माइनस का 9 हो जाएगा, और बटे 10 के घात माइनस का 2 है, ठीक, अब इसको लिख सकते हैं, 2 गुड़े 10 के घात माइनस कितना साथ ठिक ये आजाएगा रो का मान ठिक ये चीज हो जाएगा रो का मान और बहुत सारे बच्छे गलती यहां भी करते हैं इतना लगाने का تو कैसे भी new miracle लगा लिए लेकिन करते क्या हैं वो मातरक में लिकते हैं और ये बहुत बड़ी गल्ती होती है ठीक आपने जो कुछ लगाया है प्रतिरोध का मात्रक औум और इसका मात्र क्या है हमने बदाया है meter square ठीक और उसके बाद लंबाईक मात्रक मीटर, मीटर कड़ गया तो इसका मात्रक औम, मीटर आगया ये होता है जैसे एक एक्जामपल आपके सामने और है एक एक्जामपल और दिखाई पड़ रहा है कह रहा है किसी चालक तार से पांच मिली एंपियर की धारा प्रवाहित हो रही तो तार से दो मिनट में प्रवाहित होने वाले आविस की मात्रा गया करिए देखिए हमने क्या कहा वैलू का चैन वैलू को कलेक्ट करिए तो भी पांच मिली एंपियर की धारा वह रही है तो मतलब है बच्चों आई का मान कितना दे दिया है तो आई का मान है पांच मिली एंपियर अब देखिए मिली एंपियर है और गलती करते हैं कहा है बच्चे यहीं पर मिली EMPER है तो मिली हो कुछ भी हो बोलते हैं उससे कोई मतलब नहीं और यहीं तो मतलब है बच्चों यहीं समझना है मिली EMPER है तो सबसे पहले इसको हम EMPER में बदलेंगे 5 गुड़े 10 के घात माइनस का 3 EMPER सब की लिखा दिया है इसलिए ताकि आपको कोई problem ना हो आगे कराई तार से दो मिनट में परवाहित होने वाले दो मिनट टाइम दे दिया है दो मिनट ठीक है ना क्या दिया है दो मिनट अब भई एक मिनट में 60 सेकंड तो दो गुड़े 60 हो गया तो ये कितना हो गया 120 सेकंड हो गया अब सेकंड में ये बदल गया अब करना क्या है कहराए प्रवाहित आवेस की मात्रा ग्याद करना है क्यों और क्यों और I और T क्यों I T में क्या संबंद होता है तो क्यों बराबर I into T यही तो relation होता है अब हम करेंगे क्या भई इसले इसको हम solve कर लेंगे क्यूं बराबर भई ये दे दिया है पांच गुड़े दसके घात माइनस का तीन और उसके बाद टी का मान दे दिया है 120 सेकेंड तो भई बारा पंजे कितना होता है 60 होता है ये 60 हो गया और एक 0 ये वाला 600 हो गया 600 गुड हमने बताया ना आगे जब इसको दसमलो आगे लाएंगे मान लेते हैं यहां यहां से यहां दो हम खिसकाएंगे तो घात इसमें जुड़ जाएगी ठीक है ना घात जुड़ जाएगी तो भले जुड़ जाएगा वच्चों लेकिन ये 10 के घात माइनस 3 है और ये 10 के घात ह इतना हो जाएगा माइनस एक तो ये माइनस का एक ही हो जाएगा ठीक है ना इतना क्योंकि ये कोटिमान के रूप में है और मात्रक कुना तो कोटिमान के रूप में लिखा जाता है I hope कि इससे आपको काफी मदद मिली होगी मिलते हैं किसी और ऐसे सांदार वीडियो के साथ जै हिद